हमारे इस खास सेग्मेंट एक्स्प्रेनर में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिवानी पांडे एक्स्प्रेनर में आज हम बात करेंगे इस्रेल की क्योंकि इस्रेल ने ये आदेश दिया है अपनी सेना को की जहां जहां पर भी उसके सैनिक थे वो अब वापस इस्रेल लॉट आए लेकिन अचानक सी फैसला बेनिमिन नितिन्याहू की ओर से क्यों लिया गया यही चौकाने वाला है और इसी पर बात करेंगे तो आपको ये तो पताई होगा कि इस्रेल और हमास की जंग लगा था चल रही है और काफी लंबा वक्त से पूरी जंग को बीच चुका है और बार बार इंतिजार किया जा रहा था इस जंग का कि ये किसी भी तरीके सरुक है लेकिन ये रुपती हुई थंथी हुई नजर नहीं आ रही थी लेकिन अब कुछ अचानक ऐसा होता है कि बेनिमन नितन्याहू जो की राश्टपती है इस्रेल के उनकी ओर से यहां पर आदेश दे दिया जाता है अपनी सेना को कि वो अपनी सेना को वापस बुला रहे हैं इस्रेल खासतोर पर गाजा उसके आलावा राफा कर लिया है और वो जीट चुका है वो खुद को जीता हुआ मान रहा है इन तमाम शेतर पर गाजा पर जहां पर बार बार हमले कर रहा था और इसी वज़ज़ से अब इस्रेल में कहा है कि हम तो जीती गए हैं एक तरीके से तो हम अपनी सेना को वापस बुला रहे हैं लेकि इसके पीछे का एक बहुत बड़ा कारण है इरान इरान एक तरीके से यहूदियों को बिलकुल भी पसंद नहीं करता और उसकी जो नीती है वो यही है कि यहूदियों का खात्मा इस दुनिया से हो जा और इसी वज़ज़ से बार बार इसरेल एक मात्र यहूदी देश है प से बताया और इसी वज़ज़ से अब इसरेल को यह डर लग रहा है कि कहीं अब इरान उस पर हमला ना कर देगै जिसमें क्योंकि इरान का जो एक सेने कमांडर था वो भी मारा गया था और इसी कारण अब डर है इसे अपर हमला किकी अब इस देग्राइल को जाहिए्धियों उससे कोई भी चीन नहीं सकता घाजा का जो कई सारे जो शेत्र हैं वो उसके गबजे में ही उसका कहना था लेकिन बहुत बड़ा कारण इसके पीछे एरान है तो एरान कभी भी हमला कर सकता है और अमारिका क्या जो सायबर सेल है उसकी ओर से ये भी खबर सामने आई है कि ये जो हमला है वो रमजान के दौरान ही इरान कर सकता है और इसी वज़ा से अब इसरेल खुद को मजबूत कर रहा है इरान के इस हमले के लिए कि अगर इरान ने हमला किया तो खुद को किस तरीके से और जादा मजबूत किया जाए आला कि जो विशेशक हैं वो यही बताते हैं कि एरान सेन उपकरणों के साथ और उसकी जो सेना है वो इतनी मजबूत नहीं है कि इस्रेल पर सीधे सीधे हमले कर दें तो ऐसा भी हो सकता है कि एरान के साथ और कुछ ऐसे देश आएं जो यहूदियों को खत्म करना चाहते हों और इस वज़ा से वो इसरेल पर हमला करने तो यह बड़ा कारण है जब इसरेल अब अपनी सेना उसने वापस गुला ली है इसका और बकाइदा उसकी ओर से दिया गया था और इसके अलावा एक पहले भी खबर सामने आई थी उसने तमाम अपने जितने भी अमबासडर से उच्च अधिकारी थे जो बाहर विदेशों में हैं उनको ये आदेश दिया था कि वो किसी भी तरीके से सारवजने के कारेकरमों में बाहर ना जाएं क्योंकि उन पर हमले हो सकते हैं और ये जो डर था ये भी इरान की वज़़ा से ही था तो आगे क्या होगा ये तो देख युद्ध की ओर दीरे दीरे दुनिया को ले जा रहा है आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट सेक्शन के जरी हमें जरूर बताईए और न्यूज एटिन इंडिया के यूट्यूब चानल को अगर आपके सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन भी जरूर दबाईए झाल